हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम class 4th के merit scholarship exam यानी कि मेधावी छात्रवृत्ति परीक्षा के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे। तो सभी को जो है बहुत ध्यान से सॉल्व करना है। तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले देखेंगे रोल नंबर। तो यहाँ पर आपको रोल नंबर डिजिट में लिखना है, किसमें, यानी कि अंकों में लिखना है। तो ये जो रोल नंबर है वो आपको आपकी टीचर प्रोवाइड कराएंगी, तभी आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आप वर्ड्स में यानी कि शब्दों में अपने रोल नंबर को लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर सेंटर कोड टीचर बताएंगी आपकी, यहाँ पर आपको सेंटर कोड लिखना है। अब यहाँ पर देख लेते हैं आपका एग्जाम जो होगा वो कैसा होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप होगा जिसमें आपको 2 आवर्स मिलेंगे एग्जाम को सॉल्व करने के लिए, यानी कि 2 घंटे मिलेंगे। और आपके एग्जाम में 60 क्वेश्चंस होंगे जो कि 120 मार्क्स के होंगे। अब यहाँ पर देख लेंगे आपका जो एग्जाम है उसका पैटर्न कैसा होगा। तो यहाँ पर फर्स्ट पोर्शन में यानी कि फर्स्ट भाग जो होगा उसमें जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के क्वेश्चन होंगे। तो यहाँ पर 10 क्वेश्चन होंगे जो कि 20 मार्क्स के होंगे। उसके बाद रीजनिंग एबिलिटी के 10 क्वेश्चन होंगे 20 मार्क्स के। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 10 क्वेश्चन होंगे, वो भी 20 मार्क्स के होंगे। उसके बाद लैंग्वेज फर्स्ट में हिंदी और उर्दू आएगी, तो या तो आप हिंदी करेंगे या फिर उर्दू। तो यहाँ पर 5 क्वेश्चन होंगे 10 मार्क्स के। उसके बाद जो है लैंग्वेज सेकंड में इंग्लिश होगी, तो इंग्लिश के 5 क्वेश्चन आएंगे 10 मार्क्स के। अब यहाँ पर आपके टेक्स्ट बुक क्वेश्चन होंगे EVS, SST, Hindi और इंग्लिश से। तो यहाँ पर 20 क्वेश्चन दिए जाएंगे 40 मार्क्स के। तो टोटल जो आपके क्वेश्चंस होंगे वो 60 होंगे, कितने मार्क्स के, 120 मार्क्स के। आपको जो है सारे क्वेश्चंस करने हैं क्योंकि सारे क्वेश्चन करने ही अनिवार्य यानी कि कंपलसरी हैं। तो यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट सेक्शन, तो जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, who is the prime minister of India? India के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो सभी को पता होगा। तो ऑप्शन है यहाँ पर श्रीमती प्रतिभा पाटिल, श्री प्रणब मुखर्जी, श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, श्री नरेंद्र मोदी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कौन है, श्री नरेंद्र मोदी हैं। तो यहाँ पर जो है आपको इसके अंदर लगाना है, इससे बाहर नहीं लगाना है, अदरवाइज आपका जो है आंसर गलत माना जाएगा। ना ही आपको दो में एक साथ लगाना है, तो केवल आपको एक ही आंसर लगाना है। यहाँ पर आप आसपास जो है कोई भी रफ कार्य नहीं करेंगे, उसके लिए आपको नीचे स्पेस दिया जाएगा, तो वहां पर आपको रफ कार्य करना है। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 है, which monument is depicted on new 50 rupees note? 50 रुपए के नए नोट पर कौन सा मोनुमेंट यानी कि स्मारक है? तो ऑप्शन है यहाँ पर रेड फोर्ट, सांची स्तूपा, रानी की वाव, हम्पी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 50 रुपीज के नोट पर है हम्पी का चित्र। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify the name of this dance form of Kashmir. ये जो है कश्मीर की डांस फॉर्म है। तो यहाँ पर ऑप्शन है कथकली, रऊफ, भांगड़ा, कथक। तो आंसर क्या होगा? कश्मीर की डांस फॉर्म है ये रऊफ। तो आंसर होगा option number B.
अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the national unity day celebrated? राष्ट्रीय एकता दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शंस हैं 29 अगस्त, 31 अक्टूबर, 14 मार्च, 5 जून। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। कब सेलिब्रेट होता है? 31 अक्टूबर को। Next is generally which instrument is used to check fever. Fever को चेक करने के लिए यानी कि बुखार की जांच के लिए किस उपकरण को यूज किया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है बैरोमीटर, थर्मोमीटर, स्टेथोस्कोप या फिर पल्स मीटर। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या यूज करते हैं? थर्मोमीटर। तो यहाँ पर आप सेकंड में निशान लगाएंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, you should ride a bicycle on the, आपको साइकिल कहाँ चलानी चाहिए? ऑप्शन हैं footpath, side road, cycle track या फिर जेब्रा क्रॉसिंग। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, साइकिल हमें कहाँ चलानी चाहिए? साइकिल ट्रैक पर। अब ये नेक्स्ट है, name of the following asana is, इस आसन का क्या नाम है? तो ऑप्शन है मकर आसन, धनुरासन, पर्वतासन, गरुड़ासन। तो कौन सा आसन है? ये है धनुरासन। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसे धनुरासन कहते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, which one is the biggest award in India. India में सबसे बड़ा यानी कि सबसे बिगेस्ट अवार्ड कौन सा है? तो यहाँ पर ऑप्शन है Bharat Ratna award, Padmashri award, Padma Vibhushan award, Arjun award. तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। कौन सा सबसे बिगेस्ट है? भारत रत्न अवार्ड। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट आंसर लगाना है। नेक्स्ट है, which of these is not a neighbouring country of India. इनमें से जो है कौन सी इंडिया की नेबरिंग कंट्री नहीं है? तो ऑप्शन है यहाँ पर नेपाल, चाइना, जापान, मालदीव। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नेपाल, चाइना और मालदीव ये जो है नेबरिंग कंट्री है, लेकिन जापान जो है वो नेबरिंग कंट्री नहीं है। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, identify the following Indian gymnast. ये जो है आपको चित्र में जो दिखाई गई हैं इन भारतीय जिम्नास्ट को पहचानना है। ऑप्शन है दीपा मलिक, दीपा कर्माकर, हिमा दास, अवनी चतुर्वेदी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। कौन है ये? दीपा कर्माकर हैं। तो आपको सेकंड में राइट मार्क करना है। अब यहाँ पर है सेक्शन बी, रीजनिंग एबिलिटी, तार्किक योग्यता। Question is pointing towards a person in a photograph. एक फोटोग्राफ में एक व्यक्ति को पॉइंट करते हुए यानी कि उसकी तरफ इशारा करते हुए संध्या सेड, संध्या ने कहा, he is the only son, कि वह केवल सन है, of the father of my sister's brother. किसका? मेरी बहन के भाई के फादर का वह एक अकेला बेटा है। How is the person related to Sandhya? उस व्यक्ति से संध्या का क्या संबंध है? तो आंसर क्या होगा? यहाँ पर ऑप्शन है अंकल, ब्रदर, फादर, ग्रैंडफादर। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। कौन है वो? उसका भाई है।
अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the missing element in the series given below. यहाँ पर नीचे एक सीरीज दी गई है, इसमें आपको मिसिंग एलिमेंट बताना है। तो यहाँ पर देखेंगे ए सी, ए और सी के बीच में कौन सा लेटर नहीं है, कितने नहीं है, वन नहीं है, यानी कि बी नहीं है तो यहाँ पर वन है, ए बी सी होता तो यहाँ पर बी नहीं है इसलिए वन है। उसके बाद ई और एच, ई और के ई और एच के बीच में कितने लेटर नहीं है, टू नहीं है, एफ और जी नहीं है। उसके बाद आई और एम के बीच में कितने लेटर नहीं है, तो तीन नहीं है, कौन कौन सी, जे के एल। अब यहाँ देखेंगे एच के बाद आई है, यहाँ पर सी के बाद डी जो है वो लेफ्ट कर दिया गया है, ई है। अब हमें यहाँ पर बताना है एम के बाद क्या आएगा, तो एम के बाद हम क्या लाएंगे, एन। अब यहाँ पर कितने लेटर जो है यहाँ पर छोड़ दिए गए हैं, तो तीन। अब अगले में कितने छोड़ेंगे, चार। तो एम के बाद जो है एन आ गया, तो एन के बाद कितने लेटर छोड़ेंगे, चार, ओ पी क्यू आर। तो यहाँ पर जो है फोर लिखेंगे और आर तक छोड़ देंगे, तो आर का अगला लेटर कौन सा होगा, एस। तो आंसर क्या होगा, एन फोर एस। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, the farmer is related to the plough in the same way as the writer is related to. किसान हल से उसी प्रकार रिलेटेड है जैसे कि लेखक किससे है, बुक से, पेन से, रबर से या फिर कॉपी से। तो किससे है, लेखक किससे लिखता है, पेन से। तो यहाँ पर आंसर होगा option number B. Next question है, what will be the sum of the number obtained and the original number when the tens and hundreds digit of the number seven three four five are interchange. यहाँ पर बताना है कि संख्या क्या है सेवन थ्री फोर फाइव की संख्या के दहाई और सैकड़े के अंक को बदलने पर प्राप्त संख्या और मूल संख्या, यानी कि जो संख्या पहले थी और उसे उसके सैकड़े और दहाई को चेंज करने पर जो संख्या होगी उसका क्या योग होगा। तो हमारी संख्या क्या है, तो संख्या है सेवन थ्री फोर फाइव। अब यहाँ पर ये वन है, यहाँ पर टेंस है, यहाँ हंड्रेड है, यहाँ पर टेन हंड्रेड है। तो वन यानी कि इकाई, टेंस दहाई और यहाँ पर हंड्रेड सैकड़ा। तो दहाई और सैकड़ा को हम इंटरचेंज कर लेंगे, क्या हो जाएगा यहाँ पर सेवन फोर थ्री और फाइव। अब यहाँ पर इसका इसे प्लस कर लेंगे तो फाइव और फाइव कितने हुए, टेन की zero carry one, four three seven और one eight, four three seven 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 fourteen. तो कितना आंसर हुआ, फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड एट्टी। तो यहाँ पर आंसर कौन सा होगा, फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड एट्टी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, if in a certain language, यदि एक निश्चित भाषा में Ajay is coded as B K B Z, how is Kumar coded in that code. अब यहाँ देखेंगे कि किसी निश्चित भाषा में यदि अजय को इस तरीके से लिखा जाता है तो उस कोड में कुमार को कैसे लिखा जाएगा। तो यहाँ देखेंगे पहले ए, यहाँ पर बी है, तो ए से अगला लेटर है बी, जे के बाद के, उसके बाद ए के बाद फिर बी, वाई के बाद जेड। तो यहाँ पर देखेंगे के के बाद क्या आएगा, एल, यू के बाद वी, एम के बाद एन, ए के बाद बी और आर के बाद एस। तो आंसर क्या होगा, L V N B S. तो आंसर होगा option number C, L V N B S.
अब यहाँ पर नेक्स्ट है how many times must a rope be cut to cut it into three pieces. ये एक रस्सी के तीन टुकड़े करने के लिए उसे कितनी बार काटा जाना चाहिए, यानी कि उसे कितनी बार काटना पड़ेगा। तो यहाँ पर ऑप्शन है वन टू थ्री फोर, तो तीन टुकड़े करने के लिए दो बार काटेंगे, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ पर क्वेश्चन है which figure will come next, इनमें कौन सी फिगर जो है आगे आएगी। तो यहाँ पर देखेंगे पहले ये इस तरीके से है, फिर यहाँ पर टर्न हुआ नीचे की तरफ, फिर दोबारा से जो है दूसरी तरफ हुआ, अब किस तरफ जाएगा, ऊपर की तरफ। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर गे। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर गे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है select a suitable figure from the answer figures that would replace the question mark. उत्तर आकृतियों में से उपयुक्त आकृति का चयन कीजिए और जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी। तो यहाँ पर देखेंगे पहले यहाँ पर ये मिरर इमेज है। जब मिरर के, जब मिरर में हम इमेज को देखेंगे तो कैसी बनेगी, इस तरीके से दूसरी तरफ। अब हमें बताना है कि यदि हम इसे मिरर में देखते हैं तो इसकी इमेज कैसी बनेगी। तो ये इस तरीके से है, तो इसकी इमेज कैसी बनेगी, इस तरीके से। तो यहाँ पर जो है कौन सी होगी, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पर क्वेश्चन है in the given diagram the names of person A B C D E F G playing different sports. इस आरेख में जो है विभिन्न खेलों को खेलने वाले व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं। Who among the following play all the three sport, कौन जो है इनमें से जो है वो कौन है जो तीनों ही गेम खेल रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन। तो यहाँ पर जो है बीच में कौन सा है, ये ये जो है क्रिकेट भी खेल रहा है, बैडमिंटन भी और फुटबॉल भी। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ई जो मेंबर है वो तीनों खेल खेल रहा है। अब यहाँ पर नेक्स्ट है choose the figure which is different from the rest. यहाँ पर बताना है उस फिगर को चूज करना है जो बाकी से अलग है। तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर पैरेलल लाइन है, सेकंड भी, उसके बाद फोर्थ भी पैरेलल है और फिफ्थ भी, लेकिन जो थर्ड है वो अलग है, डिफरेंस है इनमें। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तीसरे नंबर की जो है वो डिफरेंट है। अब यहाँ पर है section number C, quantitative aptitude, find the sum of first four multiple of six. Six के जो पहले मल्टीपल है उनका आपको सम बताना है। ऑप्शन है eighty four, sixty, ninety, seventy eight. तो सिक्स के पहले चार मल्टीपल कौन कौन से हैं, सिक्स वन जार सिक्स, सिक्स टू जार ट्वेल्व, सिक्स थ्री जार एटीन, सिक्स फोर जार ट्वेंटी फोर। तो इन्हें प्लस कर लेंगे। एट फोर कितने हो गए, ट्वेल्व और टू फोर्टीन, फोर्टीन में सिक्स प्लस करेंगे ट्वेंटी, ट्वेंटी का zero carry two, two three four और टू, फोर और टू हो जाएंगे सिक्स। तो आंसर क्या होगा, सिक्सटी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इनका सम है सिक्सटी।
अब ये नेक्स्ट है, how many triangles are there in the figure. इस फिगर में जो है कितने ट्रायंगल्स हैं, तो यहाँ पर जो है काउंट कर लेंगे, one two three four five six seven eight, तो एट यहाँ पर हो गए। अब यहाँ पर जो है एक हो गया इस तरीके से, तो कितने हो गए नाइन। उसके बाद एक हो गया इस तरीके से, तो कितने हो गए टेन। अब जो है एक हो गया इस तरीके से, कितने हो गए इलेवन, और एक हो गया इस तरीके से, कितने हो गए ट्वेल्व। अब बाकी यहाँ देखेंगे ट्वेल्व हो गए। अब यहाँ पर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन, तो टोटल जो है इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं सिक्सटीन। तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पर क्वेश्चन है which pair of numbers is divisible by five. इनमें से जो है कौन सा पेयर जो है नंबर्स का वो पाँच से डिविजिबल है, यानी कि विभाज्य है। तो यहाँ ऑप्शन है eighty, seventy, seventy, ninety six, thirty five, seventy seven, seventy seven, fifty four. तो यहाँ पर देखेंगे फाइव से जो है सेवेंटी सेवन जो है वो डिविजिबल नहीं है, थर्टी फाइव जो है डिविजिबल है लेकिन सेवेंटी सेवन नहीं है। अब यहाँ पर जो है सेवेंटी है लेकिन नाइन्टी सिक्स नहीं है, यहाँ पर सेवेंटी सेवन नहीं है और ना ही फिफ्टी फोर है। तो फाइव से जो डिविजिबल है वो एट्टी है और सेवेंटी, यानी कि ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर है। अब यहाँ पर नेक्स्ट है find the value of two plus two into two minus two, यानी कि आपको ये बोर्ड मास का क्वेश्चन है, इसे किस तरीके से करेंगे, B O D M A S, bracket of division नहीं है। उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करनी है, तो two plus two into two कितने होंगे फोर, उसके बाद माइनस टू, उसके बाद क्या करना है प्लस करना है। फोर और टू कितने हो गए सिक्स माइनस टू, अब यहाँ पर माइनस करना है यानी कि सब्ट्रैक्ट करना है, तो सिक्स में से टू माइनस करेंगे कितने बचे फोर। तो आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फोर बचेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है write six into one thousand plus four into ten, यानी कि सिक्स इंटू वन थाउजेंड कितने हो गए six thousand, four into ten कितने हो गए फोर्टी, थ्री इंटू वन कितने हो गए थ्री। इन स्टैंडर्ड फॉर्म, इसे आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, तो कितना हो गया सिक्स थाउजेंड फोर्टी थ्री। तो यहाँ पर जो है कौन सा आंसर होगा सिक्स थाउजेंड फोर्टी थ्री, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है if two students can sit on one bench, यदि एक बेंच पर दो स्टूडेंट्स बैठ सकते हैं and there are twenty six bench in the room, और जो रूम है उसमें ट्वेंटी सिक्स बेंचेस हैं, how many students can sit in that room, तो उस रूम में कितने स्टूडेंट्स बैठ सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे ट्वेंटी सिक्स को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, टू सिक्स जार ट्वेल्व का टू कैरी वन, टू टू जार फोर एंड वन फाइव, तो आंसर क्या होगा फिफ्टी टू, यानी कि ट्वेंटी सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर क्या है मल्टीप्लाई है, आंसर कितना है फिफ्टी टू, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
अब यहाँ पर क्वेश्चन है, Sanjay has to travel a distance of five kilometre and thirty metre. Sanjay को जो है पाँच किलोमीटर और तीस मीटर की दूरी तय करनी है। He has already travelled three kilometre and seven hundred fifty metre, how long he has to travel now. तो अब उसे और कितना ट्रेवल करना है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, फाइव किलोमीटर में कितने मीटर हो गए, पाँच हज़ार मीटर। तो हम पाँच हज़ार मीटर तीस मीटर से तीन किलोमीटर यानी कि तीन हज़ार मीटर सात सौ पचास मीटर को माइनस कर देंगे, तो सात सौ पचास और तीन, तो जीरो आ गया। यहाँ पर कैरी ले, यहाँ पर ऐसे बोरो कर लेंगे तो कितने हो गए, थर्टीन। थर्टीन में से हमने फाइव माइनस किए तो कितने बचे, एट। अब यहाँ पर कितने बचे, यहाँ पर नाइन, नाइन में से हमने सेवन माइनस किए टू, यहाँ पर बचे फोर, फोर में से थ्री माइनस किए वन, तो आंसर कितना होगा, one kilometre two hundred eighty metre. तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, a container can carry ten point five litre of milk. एक बर्तन में टेन पॉइंट फाइव लीटर दूध आ सकता है। It already has eight litre seven hundred five millilitre of milk. इसमें जो है पहले ही eight litre seven hundred five millilitre दूध है। How much milk it can store now. अब इसमें और कितना दूध आ सकता है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, टेन पॉइंट फाइव से eight point seven zero five को माइनस कर देंगे। तो बच्चों इसे हम मिलीलीटर में चेंज कर लेंगे, तो कितना हो गया, टेन फाइव जीरो जीरो। अब उसके बाद किसे माइनस करेंगे, हम इसे करेंगे seven zero five and eight. तो यहाँ पर टेन में से हमने फाइव माइनस किए फाइव, उसके बाद यहाँ कितने बचे नाइन, अब यहाँ पर कितने बचे फोर, तो यहाँ पर हम कैरी ले लेंगे, कितने हो गए फोर, फोर्टीन। तो फोर्टीन से सेवन माइनस किए सेवन, अब यहाँ पर कितने बचे नाइन, नाइन में से हमने एट माइनस किए तो कितने बचे वन। तो आंसर कितना बचा, तो आंसर होगा वन सेवन नाइन फाइव, यानी कि one litre seven hundred ninety five millilitre. तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, find the third side of the triangle. आपको ट्राइंगल की थर्ड साइड फाइंड आउट करनी है। If the perimeter of a triangle is twenty metre, यदि ट्राइंगल का पेरीमीटर ट्वेंटी मीटर है and two of its sides, और इसकी दो sides are five metre and four metre, इसकी दो साइड जो हैं वो एक पाँच मीटर की और एक फोर मीटर की है। तो क्या करेंगे, फाइव और फोर को प्लस कर लेंगे, कितने हो गए नाइन। टोटल पैरामीटर कितना है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी से हम क्या करेंगे नाइन को माइनस कर देंगे। तो माइनस करने पर कितना बचता है, तो माइनस करने बचेगा इलेवन। तो आंसर होगा option number A, eleven metre. अब यहाँ पर नेक्स्ट है, Reena bought a book for rupees one hundred fifty. Reena ने एक सौ पचास की बुक खरीदी। A bag for three hundred fifty, three hundred fifty का एक bag and colour for eighty rupees, और कलर जो है एट्टी रुपीज़ के। She gave two thousand note to the shopkeeper, उसने जो है दो हज़ार का नोट दुकानदार को दिया। How much money will the shopkeeper return, अब जो है दुकानदार उसको कितने पैसे लौटाएगा।
तो यहाँ पर जो है पहले क्या करेंगे हम प्लस कर लेंगे, 150 और 350 कितने हो गए, तो ये हो गए 500। अब 500 में 80 और प्लस कर देंगे, कितने हो गए 580। तो यहाँ पर हमें पैसे कितने दिए 2000, और कितने जो कितने का सामान है, तो सामान है 580 का। माइनस करेंगे तो यहाँ पर 0, 10 में से 8 माइनस किए 2, यहाँ पर 9 में से हमने 5 माइनस किए 4, यहाँ पर 1, तो आंसर कितना होगा 1420। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो आज की इस वीडियो में हमने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, 30 क्वेश्चंस। तो बाकी के क्वेश्चन जो हैं हम अगली वीडियो यानी कि इसके पार्ट सेकंड में सॉल्व करेंगे। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.